तो आज का हमारा सवाल है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से, जो कि रिलेटेड है फ्लक्स से। तो स्टार्ट करते हैं। If E vector is equals to E naught n square i cap then find net flux. पहली चीज़ तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो आई डायरेक्शन में, आई यानी एक्स डायरेक्शन में, यानी इस डायरेक्शन में हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है। और ये डिपेंड किस पे कर रही है? एन स्क्वायर पे। एन यानी इसके बीच की ये जो दूरियाँ बढ़ रही हैं, ठीक है, यानी जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रही है इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है। तो हम, हमें net flux निकालना है ना। फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है? ई डॉट ए, है ना। डॉट हटाते हैं तो हमारा आ जाता है ई ए कॉस थीटा, ठीक है। पहले तो देखिए एक ये ऊपर वाली सरफेस, एक ये इस साइड वाली सरफेस और एक ये पीछे ये सरफेस और ये नीचे वाली सरफेस। अगर यहाँ ये चार सरफेस आप देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है और ऊपर वाली सरफेस की वजह से एरिया वेक्टर कहाँ आएगा? ऊपर। देखिए जब भी ओपन सर, ओपन ऑब्जेक्ट होता है उसका जो हम एरिया वेक्टर लेते हैं, जैसे ये है, इसका हम ऊपर भी ले सकते हैं नीचे भी ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमारा ऑब्जेक्ट क्लोज्ड है तो उसका एरिया वेक्टर हम हमेशा बाहर की तरफ लेते हैं, ठीक है। ये स्टैंडर्ड रूल है हमारा, ठीक है। तो इसका एरिया वेक्टर जो ऊपर वाली सरफेस है इसका एरिया वेक्टर ऊपर आ गया ना, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर आ गई ना, तो आप देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में, एरिया वेक्टर वाई डायरेक्शन में, दोनों के बीच का एंगल कितना? 90, और कॉस 90 आपका क्या होता है? ज़ीरो, है ना। तो इसकी वजह से देखिए ओवरऑल फ्लक्स ज़ीरो हो जाएगा। ऐसे ही ये जो ये वाली सरफेस है, इलेक्ट्रिक फील्ड एक्स डायरेक्शन में, एरिया वेक्टर किधर आएगा? जेड डायरेक्शन में आएगा, इस साइड, इधर बाहर की तरफ निकलेगा ना, एक्स इधर वाई इधर, तो जेड ऊपर की तरफ है ना, और माइनस जेड नीचे की तरफ है ना। तो फिर इनके बीच का एंगल कितना है? 90 डिग्री, इसकी वजह से भी ज़ीरो हो गया। और जो इसके पीछे वाली सरफेस है यानी ये है ना, इसकी वजह से एरिया वेक्टर उस साइड होगा, बाहर की तरफ लेंगे हम, तो ये एक्स डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई और एरिया वेक्टर किधर हुआ? माइनस जेड डायरेक्शन में हुआ। इनके बीच का एंगल कितना हुआ? 90 डिग्री हुआ ना, कॉस 90 जीरो, इसकी वजह से भी फ्लक्स जीरो हो गया ना। अब ऐसे ही नीचे वाला सरफेस लीजिए, नीचे वाले सरफेस की वजह से एरिया वेक्टर किधर आएगा? नीचे आएगा ना, नीचे आएगा यानी माइनस वाई डायरेक्शन में आएगा ना, और इलेक्ट्रिक फील्ड किधर है? एक्स डायरेक्शन में है ना, इनके बीच का एंगल कितना बना? 90 डिग्री बना ना, 90 डिग्री कॉस 90 क्या होता है? जीरो, इसकी वजह से भी फ्लक्स जीरो हो गया ना। अब हमारा क्या बचा? एक ये सरफेस बचा, एक ये सरफेस बचा, है ना। इसको हम वन नाम दे देते हैं, इसको टू देते हैं, ठीक है। Flux one is equals to E, पहली चीज इनके बीच की डिस्टेंस यहाँ पे देखिए ए है, ठीक है, तो ई ए डिस्टेंस पे क्या होगी हमारी?
ई नॉट ए का होल स्क्वायर यानी ई नॉट ए स्क्वायर होगी। अब देखिए, ये ई नॉट ए स्क्वायर हमने रखा, ठीक है, मल्टीप्लाई एरिया, एरिया इसका क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, है ना। तो ये क्या है, ए और ये ए, तो ये ए स्क्वायर हो गया ना, इतना हो गया, ठीक है। अब देखिए कॉस यहाँ पे क्या आएगा, देखिए एरिया वेक्टर बाहर, minus i cap, electric field किधर है, आई कैप में, दोनों के बीच का एंगल क्या है 180, यानी कॉस 180, कॉस 180 क्या होता है माइनस वन, यानी ये क्या हो जाएगा E naught A to the power four minus का, है ना, आ गया इतना, ये ई नॉट है, सॉरी, है ना, E naught A to the power four minus का। अब दूसरे सरफेस की वजह से हम निकाल लें। अब देखिए पहले इस सरफेस की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, E naught N square, N, N क्या है टू ए है, तो ये हम क्या रख देंगे टू ए का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये कितना हो गया four E naught A square हो गया। और ये देखिए अब यहाँ पे हम ये रखें, ये ई की वैल्यू में पता चल गई, इसको उठा के इसमें रख दें, four E naught A square into area कितना हुआ ए स्क्वायर, इसकी वजह से एरिया वेक्टर किधर आएगा बाहर की तरफ, ये देखिए इधर ही आ जाएगा एरिया वेक्टर, इधर ही इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो यानी दोनों आई कैप में है, दोनों का एंगल जीरो हुआ, तो यहाँ पे क्या हुआ कॉस जीरो, कॉस जीरो क्या होता है वन, है ना, तो वन इंटू इससे मल्टीप्लाई करते तो ये four E naught A to the power four आ गया। हमें क्या चाहिए net flux, net flux यानी phi one plus phi two, है ना, flux one plus flux two, तो ये फ्लक्स वन क्या है minus E naught A to the power four plus four E naught A to the power four, है ना। अब ये माइनस का है, इसमें माइनस कर दें तो हमारा ये क्या आ गया three E naught A to the power four, ये हमारा net flux हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। Thank you.